गुरुर् ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देव महेश्वर है। गुरु है साक्षात परम ब्रह्मा, तस्मै श्री गुरुवे नमः। guru purnima, जो गुरु सबसे बड़े हैं, ईश्वर के बराबर हैं, उनकी purnima आ रही है, इसे व्यास purnima भी कहा जाता है। guru purnima दो जुलाई को शाम को छः बजकर दो मिनट पर लग रही है और तीन जुलाई को रात ग्यारह बजकर आठ मिनट पर इसका समाप्त हो रहा है। तो उदय तिथि के अनुसार guru purnima तीन जुलाई को मनाई जाएगी। guru purnima पर भगवान विष्णु का पूजन किया जाता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति ही विष्णु भगवान हैं और विष्णु भगवान का पूजन उस दिन किया जाता है। विशेष तौर से गुरु के रूप में उस दिन आपके अपने जो कोई गुरु हों उनको याद किया जाता है, जिनसे आप पढ़ते हैं, ज्ञान प्राप्त करते हैं, उनसे उनको याद किया जाता है। इसके साथ ही अगर आपके कोई ऐसे गुरु हैं जिनसे आपने बहुत अच्छा ज्ञान प्राप्त किया है, आप जीवन की ऊंचाइयों तक पहुँचे हैं, उनको प्रणाम करें, उनको याद करें, उनको कुछ ना कुछ भेंट स्वरूप दें। अब बात आती है कि ऐसे गुरु नहीं हैं आपके पास, आप आगे बहुत बढ़ चुके हैं और पीछे वो गुरु छूट गए हैं, तो फिलहाल में माता पिता आपके पास हैं। कहते हैं प्रथम पूज्य गुरु जो होते हैं वो माता पिता ही होते हैं, तो आपके माता पिता को प्रणाम करें, उनकी परिक्रमा करें, उनका आशीर्वाद लें। आपकी जन्म कुंडली में गुरु मजबूत होंगे और आपके जीवन में कभी किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। अब बात आती है माता पिता भी नहीं है, स्वर्गवास हो चुके हैं, तो उनको याद करें, याद करके उनको प्रणाम करें। और इसके साथ ही अब करें एक काम कि गुरु के रूप में भगवान विष्णु को अपने पूजा घर में बैठ के प्रणाम करें, उनको अपना गुरु मान लें। अब जो मैंने पीछे बातें बताई हैं वो कुछ भी नहीं है, ना गुरु आपको ज्ञान देने वाले पास में है, ना माता पिता पास में है, तो भगवान विष्णु को अपना गुरु मानते हुए पूजा घर में बैठ के उनको याद करें, उनके मंत्रों का जाप करें, क्योंकि ये दिन आपकी जन्म कुंडली में गुरु को मजबूत करने का बहुत ही विशेष दिन है, महत्वपूर्ण दिन है। इस दिन आप एक छोटा सा काम करके भी अपनी जन्म कुंडली में गुरु को मजबूत कर सकते हैं और इसके साथ ही आपके सारे बिगड़े हुए काम बनना शुरू हो जाते हैं। विशेष तौर से अगर आपके विवाह में देरी हो रही है तो ये इससे ज़्यादा अच्छा मौका आपको नहीं मिल सकता। आज के दिन गुरु की शक्तियाँ जो हैं वो इस ब्रह्मांड पर विचरण करती हैं और आपके घर में आप पूजा करते हुए अगर छोटा सा भी कोई काम गुरु भगवान के निमित्त करते हैं तो गुरु भगवान आपकी तुरंत सुनते हैं। जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, जिन बच्चों का विवाह नहीं हो पा रहा है, जिनका गुरु कमज़ोर है उनकी जन्म कुंडली में विवाह योग नहीं बन रहे हैं, ऐसे बच्चों को या उनके माता पिता को परेशानी है और उस परेशानी को दूर करने के लिए ये बहुत अच्छा दिन है। इस दिन ज़रूर एक छोटा सा उपाय करें जो मैं अभी आपको बता रही हूँ, और वो उपाय आपको घर में ही करना है, बाहर कहीं ज़्यादा जाने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब बात करती हूँ कि आपको करना क्या है इस दिन। आप guru purnima के दिन सुबह में नहा धो लीजिए, सोमवार का दिन होगा। सुबह में बैठ के आप पूजा करना शुरू करिए अपने पूजा घर में ही।
उपाय बताने से पहले नमस्कार, आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ वीना शर्मा। आपको बता रही हूं कि guru purnima के दिन आप पूजा घर में आपके बैठकर सुबह नहा धोकर कोई पीला वस्त्र अगर पहन सको तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा कोई भी सफ़ेद रंग के कपड़े या कोई भी कलर के कपड़े पहन लीजिएगा। पूजा घर में बैठिएगा। बैठने के बाद आपके पास होने चाहिए, जैसे कि आपने शुरू में ही देख लिया होगा कि दो केले की मैं बात कर रही हूँ, दो केले होने चाहिए। आप जानते हैं उस दिन वैसे भी केले का पूजन होता है गुरु भगवान को प्रसन्न करने के लिए। guru purnima के दिन गुरु का वास है केले में, केले के पौधे में, इसलिए दो केले आपको जो खाने वाले होते हैं वो आपके पास होने चाहिए। और इसके साथ ही होना चाहिए आपके पास एक कोई पुस्तक आपके घर में ऐसी होनी चाहिए धार्मिक, जो गुरु भगवान से रिलेटेड हो, यानी कि सत्यनारायण भगवान की कथा हो सकती है, रामायण हो सकती है, भगवत गीता हो सकती है, इस प्रकार से विष्णु सहस्त्र नाम हो सकता है। गुरु भगवान के से रिलेटेड जो भी विष्णु भगवान से संबंधित हो आपके पास पुस्तक, ऐसी एक पुस्तक होनी चाहिए। आधा चम्मच हल्दी ले लीजिएगा पूजा घर में बैठ के, और एक सफ़ेद कागज़ ले लीजिएगा, थोड़ी सी रोली ले लीजिएगा। अब आपको करना क्या है, सबसे पहले तो गुरु भगवान के सामने एक शुद्ध देसी घी का दीपक प्रज्वलित करें। और मैं एक काम आपको बीच में कहने जा रही हूँ, ये जो दीपक है आपका, अगर आप थोड़ा सा हल्दी डाल के एक चुटकी आटे का बना लें तो बहुत अच्छी बात है। आटे का पीला दीपक विष्णु भगवान के आगे प्रज्वलित करें। और अगर ऐसा ना कर सकें तो कोई बात नहीं, आप जो भी दीपक प्रज्वलित करें उसमें एक चुटकी हल्दी डाल दीजिएगा। और अब आप करते हैं अपना उपाय। बच्चे कर रहे हों तो अपने लिए करें, माता पिता कर रहे हों तो बच्चों के लिए करें। उनके नाम से सबसे पहले संकल्प ले लें, थोड़ा सा जल हाथ में लेके और उसमें हाथ में थोड़ा सा कोई चावल के दाने रख लें, या आपके पास हल्दी होती है, आपके पास होगी, हल्दी की एक चुटकी उसमें डाल लीजिएगा। संकल्प लीजिएगा कि मैं जो उपाय करने जा रही हूँ या जा रहा हूँ या बच्चे कर रहे हो तो अपने लिए करने जा रहा हूँ या बच्चों का नाम लेकर करने जा रहा हूँ, इसमें मुझे सफलता मिले और तुरंत बच्चों के विवाह योग बने। ऐसा कहते हुए उस जल को अपने पास नज़दीक में ऐसी जगह छोड़े जहाँ पा, पाँव ना आता हो। अब इसके बाद से आप कागज़ लीजिएगा। कागज़ लेने के बाद उस पर सबसे पहले रोली से घोल कर रोली को थोड़ा सा गीला करके स्वास्तिक बनाइएगा। स्वास्तिक के नीचे आपको अपनी मनोकामना लिखनी है। शुभ विवाह लिख लीजिएगा या नाम नीचे और लिख लीजिएगा, लेकिन शुभ विवाह लिखना वहाँ ज़रूरी है। ये लिखने के बाद उस कागज़ के अंदर वो जो हल्दी है आपके पास एक चम्मच, इसको डाल लीजिएगा। इसको डाल के इसकी पुड़िया बांध लीजिएगा। पुड़िया बांधने के बाद इसको विष्णु भगवान के आगे अर्पित करिएगा। और दो केले जो आपके पास हैं वो आपको विष्णु भगवान के आगे फल के रूप में अर्पित करना है। दो केले अर्पित करते हुए ये पुड़िया विष्णु भगवान को अर्पित करते हुए विष्णु भगवान के आगे आ, उनके मंत्रों का जाप करें। मंत्र आपको दे रही हूँ, बहुत आसान सा मंत्र है। इसको कम से कम 21 बार जाप करिएगा मंत्र को, और ज़्यादा से ज़्यादा 108 बार जाप करिएगा। और बहुत आसान मंत्र है, माता पिता भी बोल सकते हैं, बच्चे भी बोल सकते हैं। इस मंत्र को जाप करने के बाद ये जो पुड़िया आपके पास है, इस पुड़िया को आपको आपकी किसी धार्मिक पुस्तक में छुपा देना है, इसको रख देना है। कब तक के लिए? अगली purnima तक के लिए। अगली purnima तक के लिए इसको अपनी विष्णु भगवान की किसी पुस्तक में रख दीजिएगा। मैंने बताया जैसे कि रामायण हो सकती है, गीता हो सकती है, विष्णु सहस्त्रनाम हो सकता है, सत्यनारायण भगवान की कथा हो सकती है, बृहस्पतिवार की कथा आपके घर में आमतौर पर सबके होती है, वो हो सकती है। उसके अंदर इस पुड़िया को रख दीजिएगा इकतालीस दिन के लिए या तो या अगली purnima तक के लिए। अगली purnima तक रख सकें बहुत अच्छी बात है, अन्यथा इकतालीस दिन पूरे कर दीजिएगा। और जो दो केले हैं उसको दान करना है आपको। सबसे अच्छा दान है गाय के मुंह में इस केले को दीजिए। दोनों केले भगवान विष्णु का नाम लेते हुए गाय के मुंह में दीजिए, दे दीजिए। आपके सामने मंत्र आ गया है। इस मंत्र का 21 बार कम से कम जाप करना है और ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ आठ बार जाप करना है। और रोज़ाना अगर 21 बार जपते रहेंगे विष्णु भगवान के आगे तो ये पुड़िया अपने आप से ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाएगी और आपके तुरंत विवाह योग बनना शुरू हो जाएंगे। बाद में इकतालीस दिन के बाद या अगली purnima के बाद इसको पानी में प्रवाहित कर दें या विष्णु भगवान के मंदिर में छोड़ दें। आप देखेंगे कि तुरंत बच्चों के विवाह योग बनेंगे, शीघ्र विवाह होगा, उनके जन्म कुंडली में गुरु तुरंत स्ट्रांग हो जाएंगे। guru purnima का किया हुआ ये उपाय बच्चों का शीघ्र विवाह योग बनाएगा। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जय गुरुदेव अवश्य और अवश्य लिखें ताकि तुरंत मनोकामना पूर्ण हो।